नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना के बारे में। इस योजना को प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने लॉन्च किया है। अगर आप इस योजना के लिए अप्लाई करते हैं तो आपको सरकार की तरफ से पंद्रह हज़ार रुपये का बेनिफिट दिया जाता है टूल किट खरीदने के लिए। इसी के साथ में अगर आपको लोन चाहिए व्यापार करने के लिए तो यहाँ पर बिना गारंटी के तीन लाख रुपए तक का लोन पा सकते हो। लोन पर आपको सब्सिडी भी दी जाती है। यहाँ पर हम आपको complete process step by step बताने वाले हैं, कैसे pm vishwakarma yojana के लिए अप्लाई करना है, इसके जो बेनिफिट हैं उसको कैसे लेना है, सब कुछ डिटेल्स में बताने वाला हूँ। वीडियो को लास्ट तक देखें। अगर आप वीडियो को लास्ट तक देखते हैं तो आप आसानी से pm vishwakarma yojana के लिए ऑनलाइन अप्लाई कर पाएंगे अपने mobile से ही। जो तरीका मैं बताने वाला हूँ, अगर आप इस तरीके से pm vishwakarma yojana के लिए अप्लाई करेंगे तो जल्दी से अप्रूव हो जाएगा और ट्रेनिंग के लिए कॉल भी आ जाएगा। ट्रेनिंग कंप्लीट होते ही पंद्रह हज़ार रुपया आपके अकाउंट में आ जाएगा। तो चलिए अब हम आपको बताते हैं pm vishwakarma yojana apply करने का पूरा प्रोसेस।
सबसे पहले प्ले स्टोर को ओपन करना है और टाइप करना है पीएम विश्वकर्मा ऐप। टाइप करने के बाद सर्च करना है। उसके बाद यहाँ से आपको पीएम विश्वकर्मा ऐप को डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद ओपन करना है। ओपन करते ही आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। इस पेज के नीचे आना है। इस योजना के अंदर गवर्नमेंट के तरफ से क्या बेनिफिट दिया जाता है, स्कीम बेनिफिट्स पर क्लिक करके देख सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस योजना के अंदर गवर्नमेंट के तरफ से एक सर्टिफिकेट और आईडी कार्ड आपको इशू किया जाता है। स्किल ट्रेनिंग आपको दी जाएगी जो कि पाँच से सात दिनों तक चलती है। चालीस घंटे की ट्रेनिंग रहने वाली है और यह जो ट्रेनिंग है जब आप लोगे तो आपको पर डे पाँच सौ रुपये गवर्नमेंट के तरफ से मिलेगा। पाँच से सात दिनों की ट्रेनिंग कंप्लीट होने के बाद अगर आप और ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो पंद्रह दिनों की ट्रेनिंग ले सकते हैं। जब आप ट्रेनिंग को कंप्लीट कर लेते हैं तो आपको गवर्नमेंट के तरफ से पंद्रह हज़ार रुपये का अनुदान दिया जाता है, जिससे आप टूल किट खरीद सकते हैं। इस योजना का खास बात यह है कि योजना के अंदर जब आप ट्रेनिंग हासिल करते हैं तो ट्रेनिंग के बाद आपको एक सर्टिफिकेट दिया जाता है। सर्टिफिकेट के ज़रिए आपको बिना किसी सहायक के लोन मिल जाता है, यानी कि कोई भी गारंटी आपको देने की ज़रूरत नहीं होती है। फर्स्ट टाइम आपको यहाँ पर एक लाख रुपए का लोन दिया जाता है, जिसको आपको अठारह महीने के अंदर रिपेमेंट करना है। अगर आप टाइम पर रिपेमेंट करते हैं तो आप एलिजिबल हो जाते हैं दो लाख रुपए का लोन लेने के लिए। अगर आप दो लाख रुपए का लोन लेते हैं तो आपको तीस महीने के अंदर रिपेमेंट करना है। यहाँ पर जो लोन दिया जाता है इसकी खास बात एक और भी है कि इसके अंदर आप सभी को एक सब्सिडी भी दी जाती है।
जो कि मिनिस्ट्री ऑफ एमएसएमई की तरफ से आठ परसेंट तक का जो इंटरेस्ट है वह गवर्नमेंट की तरफ से पेड किया जाएगा, यानी कि जो लोन है वो करीब पाँच परसेंट के इंटरेस्ट रेट पर मिल जाता है। अब हम बात करते हैं कि इस योजना के लिए कौन-कौन से लोग एलिजिबल हैं जो बेनिफिट्स ले सकते हैं। यहाँ पर देखने को मिलेगा अबाउट स्कीम, इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखने को मिलेगा एलिजिबल ट्रेड्स। इस पर क्लिक करके आप देख सकते हैं जो इस योजना के लिए एलिजिबल हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कारपेंटर यानी कि बढ़ई इस योजना का लाभ ले सकते हैं। लोहार, सुनार, कुम्हार, मूर्तिकार, बुनकर और भी लोग इस योजना का लाभ ले सकते हैं। इस लिस्ट में आप देख सकते हैं। अब हम आपको प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना अप्लाई करने का पूरा प्रोसेस बताते हैं। आपको लॉगिन पर क्लिक करना है, उसके बाद अप्लीकेंट बेनिफिशरी लॉगिन पर क्लिक करना है। यहाँ पर मोबाइल नंबर डालना है, यहाँ पर वही मोबाइल नंबर डालना है जो आधार कार्ड से लिंक है। कैप्चा कोड को इस बॉक्स में डालना है और लॉगिन पर क्लिक करना है। इतना करते ही आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा, ओटीपी यहाँ पर डालना है। उसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक करना है। जैसे ही आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे आपके आधार कार्ड का पूरा डिटेल्स आ जाएगा। इस फॉर्म में कुछ डिटेल्स फिल नहीं रहेंगे, आपको फिल कर लेना है। यहाँ से मैरिटल स्टेटस को सेलेक्ट कर लेना है, मैरिड हैं या अनमैरिड। उसके बाद कैटेगरी को सेलेक्ट कर लेना है, S C, S T, O B C, general, आप जिस भी कैटेगरी से हैं उसे सेलेक्ट कर लेना है। अगर कोई दिव्यांग इस योजना का अप्लाई कर रहा है तो यस को सेलेक्ट करना है, नहीं तो नो को सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपसे कुछ क्वेश्चन पूछा जाएगा कि आप जो काम कर रहे हैं वो सेम स्टेट में कर रहे हैं, अगर कर रहे हैं तो यस को सेलेक्ट करना है। अगर आप सेम डिस्ट्रिक्ट में काम कर रहे हैं तो यस को सेलेक्ट करना है। अगर कोई मिनॉरिटी अप्लाई कर रहा है तो यस को सेलेक्ट करना है और यहाँ से मिनॉरिटी के कैटेगरी को सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर पहले से ही फिल रहेगा, आधार नंबर भी पहले से फिल रहेगा। अगर पैन कार्ड बना हुआ है तो यहाँ पर पैन नंबर डालना है। उसके बाद फैमिली डिटेल्स के सेक्शन में आना है। अगर आपका राशन कार्ड बना है तो जितने भी राशन कार्ड में मेंबर हैं सभी का नाम आ जाएगा। अगर किसी सदस्य का नाम नहीं आता है तो ऐड रो पर क्लिक करके नाम ऐड कर सकते हैं और डिलीट भी कर सकते हैं। यहाँ पर आपका आधार एड्रेस आ जाएगा जो पहले से फिल रहेगा। ऊपर जो एड्रेस है अगर वही करंट एड्रेस है तो सेम एज आधार एड्रेस पर क्लिक करना है। अगर आप ग्रामीण क्षेत्र से हैं तो यस को सेलेक्ट करना है। यहाँ से आपको अपना ब्लॉक सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ से अपने ग्राम पंचायत का नाम सेलेक्ट करना है। उसके बाद प्रोफेशन ट्रेड डिटेल्स के सेक्शन में आना है। यहाँ से अपने प्रोफेशन को सेलेक्ट कर लेना है। अगर आप बाल काटने का काम करते हैं तो बार्बर्स नाई को सेलेक्ट करना है। लोहार हैं तो लोहार को सेलेक्ट करना है। अगर टेलर हैं और silai machine के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो टेलर को सिलेक्ट करना है। आपका जो भी प्रोफेशन है उसे सेलेक्ट कर लेना है।
मैं राजमिस्त्री को सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ से सब ट्रेड को सिलेक्ट करना है। राजमिस्त्री ब्रिक का काम करता है, टाइल्स का काम करता है, प्लास्टर का काम करता है। उसके बाद इस बॉक्स पर टिक आउट करना है। उसके बाद बिजनेस एड्रेस देना है। अगर आप आधार कार्ड का एड्रेस देना चाहते हैं तो सेम एज आधार एड्रेस को सिलेक्ट करना है। अगर आप कोई दूसरा एड्रेस देना चाहते हैं तो अदर को सेलेक्ट करना है और एड्रेस डाल देना है। उसके बाद सेव पर क्लिक करना है। इतना करने के बाद बैंक अकाउंट डिटेल्स देना होता है। यहाँ से बैंक अकाउंट के नाम को सिलेक्ट करना है। बैंक का आईएफएससी कोड यहाँ पर डालना है। सर्च के आइकन पर क्लिक करना है। इतना करते ही ब्रांच का नाम आ जाएगा, सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर अकाउंट नंबर डालना है। यहाँ पर फिर से वही अकाउंट नंबर डालना है। उसके बाद क्रेडिट सपोर्ट का ऑप्शन आता है। अगर आप लोन लेना चाहते हैं तो येस को सेलेक्ट करना है। जितना भी रुपया आप लोन लेना चाहते हैं यहाँ पर डालना है। पहली बार आप एक लाख रुपए तक का लोन ले सकते हैं। डिजिटल इंसेंटिव के सेक्शन में आना है। अगर आप यस को सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पर यूपीआई आईडी डालने को बोला जाता है। यूपीआई आईडी डाल देना है और नेक्स्ट पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही नेक्स्ट पेज आएगा। इस पेज के नीचे आना है। यहाँ पर मार्केटिंग सपोर्ट का ऑप्शन दिया है, आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। इतना करते ही डिक्लेरेशन का पेज आएगा। इस बॉक्स पर क्लिक करना है और सबमिट पर क्लिक करना है। सबमिट पर क्लिक करते ही आपका एप्लीकेशन सबमिट हो जाएगा। अब अधिकारी लोग एप्लीकेशन को वेरीफाई करेंगे। उसके बाद आपको फ़ोन कॉल से बताया जाएगा कि आपको ट्रेनिंग के लिए कहां आना होगा। ट्रेनिंग कंप्लीट होने के बाद टूल किट खरीदने के लिए पैसे दिए जाएंगे। तो दोस्तों, इस तरह से आप pm vishwakarma yojana के लिए अप्लाई कर सकते।